जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel world computer Gyan. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सबों का। आज हम लोग इस video के माध्यम से powerpoint में प्रेजेंटेशन बनाना सीखेंगे। सबसे पहले आपको करना क्या है, स्टार्ट बटन पे जाना है और टाइप करना है P O W E R P N T। ये पी एन टी क्यों टाइप किया दोस्तों, क्योंकि यह powerpoint का एक्सटेंशन नेम होता है। इससे आपका powerpoint hundred ten percent open हो जाएंगे। और इंटर बटन प्रेस करेंगे दोस्तों, ये powerpoint आपके स्क्रीन पे कुछ इस तरह के इंटरफेस में खुल करके दिख जाएंगे। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ से इस तरह का कुछ बॉक्स पे आएगा, इसको हटा दीजिएगा। और ये ब्लैंक पेज प्रेजेंटेशन के लिए ब्लैंक पेज ले लेते हैं। यहाँ से आपका इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखने लगेगा दोस्तों। अब जो है कि पेज का साइज़ जो है थोड़ा सा हम यहाँ से नॉर्मल कर लेते हैं, छोटा कर लेते हैं। अगर आप बड़ा करना चाहें तो पेज का साइज़ नॉर्मली इतना रख सकते हैं। ये दोस्तों आपका स्लाइड की संख्या दिखा रहा है। यहाँ पे powerpoint presentation का स्लाइड मेन व्यू दिखा रहा है, मेन पेज, और ये स्क्रॉल है आपको, इससे आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। अब मुझे अगर तीन पेज का प्रेजेंटेशन या चार पेज का प्रेजेंटेशन बनाना है तो मुझे उतने पेज पहले फाइंड आउट कर लेने होंगे, मीन्स इंसर्ट करा लेने होंगे। तो हम होम बटन पे जाएंगे और यहाँ से न्यू स्लाइड पे जाएंगे और इसमें डिज़ाइन चेंज चेक करेंगे कौन सा डिज़ाइन आपको चाहिए। तो हम डिज़ाइन लेने वाले हैं, सपोज मान लिया जाए फॉर एग्जांपल ये वाला, इसमें सेम लिखना होता है तो हम लिखने के लिए ये डिज़ाइन एक ले लिए। एक फिर डिज़ाइन पे जाते हैं और एक और ये डिज़ाइन ले लेते हैं, तीन डिज़ाइन, और एक और ले लेते हैं, यही डिज़ाइन सेम टू सेम, ठीक है। या फिर पिक्चर्स वाला एक ले लेते हैं, हाँ, ये वाला ले लेते हैं, चार डिज़ाइन। अब दोस्तों इसमें मुझे मैटर टाइप करने होंगे कि आप कौन से मैटर पे प्रेजेंटेशन ड्रॉ करना चाहते हैं। तो नॉर्मली हम पहले मैटर ही टाइप कर लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे लिखेंगे welcome, welcome to you. ये दोस्तों मैंने लिखा welcome to you first line में, इसको ज़रूरत नहीं है तो इसको यहाँ से कॉर्नर पे क्लिक करेंगे और कीबोर्ड का डिलीट बटन प्रेस करेंगे, ये हट जाएगा आपका। अब इस साइज़ को हम बाद में ड्रॉ कर लेंगे, पहले मैटर हम लिख लेते हैं क्या क्या मुझे लिखनी है। यहाँ पे दोस्तों मैं टाइप किया जैसे W O R L D world computer Gyan, मैं अपने चैनल का नाम यहाँ पे मैंने टाइप किया दोस्तों वर्ल्ड computer ज्ञान। फिर इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ लाइनिंग पे क्लिक करेंगे और डिलीट बटन प्रेस करेंगे, ये खत्म हो जाएगा। अगले टॉपिक में यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ जैसे कोर्सेज़ के नाम, तो यहाँ पे टाइप कर दिया जैसे आवर कोर्सेज, या फिर डायरेक्ट टाइप कर देते हैं कोर्सेज। यहाँ पे दोस्तों मैंने टाइप कर दिया कोर्सेज, सेकंड बटन पे क्लिक किया और ये वाला डायलॉग को रिमूव कर देता हूँ यहाँ से। अब कोर्सेज में क्या क्या होगा तो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ जैसे कोर्सेज में जो चीज़ हम रखने वाले हैं उसको, तो इसको हम रिमूव कर देते हैं यहाँ से। इसमें तो सिंगल वर्ड ही टाइप होंगे और इसमें मैं कोर्स टाइप कर ले रहा हूँ, जैसे मान लिया जाए D C A, A D C A, C C A, triple C, P G D C A, टैली, डीएफए और डीटीपी। तो ये दोस्तों मैंने मेटा टाइप के लिए इसको थोड़ा सा उठा करके और इसको मध्य में कर लेता हूँ यहाँ पे इस तरह से। अब सबको हम यहाँ से मध्य में करना है मुझे, तो सबका साइज़ पहले हम परफेक्टली कर लेते हैं। यहाँ से साइज़ मैं सबका सेट कर लिया, वेलकम टू यू, और इसको भी मध्य में कर लेते हैं यहाँ से उठा करके बीच में। फिर इसको सेलेक्ट किया, इसका भी साइज़ दोस्तों परफेक्टली कर लेते हैं बड़ा थोड़ा सा, और इसको भी हम उठा करके यहाँ से मध्य में कर लेते हैं। उसके बाद इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, इसका भी साइज़ परफेक्टली हम बड़ा कर लेते हैं सेलेक्ट करके, थोड़ा सा और छोटा कर दिए, काफ़ी बड़ा हो जाएगा। और यहाँ से पॉइंट से उठा करके मध्य में कर देते हैं। उसके बाद यहाँ कोर्सेज के बारे में यहाँ तक टाइप किया मैंने, इसको सेलेक्ट किया, थोड़ा सा साइज़ इसका बड़ा कर दिया और इसको बोल्ड कर दिया। इसको नीचे कर देते हैं थोड़ा और, साइज़ को थोड़ा और बढ़ा देते हैं दोस्तों, ये देखने में अच्छा लगेगा परफेक्टली। अगर इसको भी बीच में करना चाहते हैं तो यहाँ से उठा करके इसको सेंटर में कर सकते हैं इस तरह से। तो ये दोस्तों मैंने यहाँ पे डिज़ाइन कंप्लीटली कर लिया है और लिख भी लिया है दोस्तों यहाँ से मैंने मैटर। अब बात आती है कि इसको कलर करने की। तो कलर करने के लिए हमें जाना होता है डिज़ाइन में, और डिज़ाइन में जाकर के एक एक डिज़ाइन लीजिए, यहाँ पे आप कैसा कैसा डिज़ाइन रखना चाहते हैं। तो दोस्तों मैंने एक डिज़ाइन पे क्लिक किया तो सारे डिज़ाइन सेम इंसर्ट हो गए, लेकिन इसका मुझे अलग करना है तो राइट क्लिक करेंगे और अप्लाई टू सेलेक्टेड स्लाइड, तो इसका अलग हो जाएगा। लेकिन ये अच्छा नहीं लग रहा है, हम इसमें और चेंजिंग करते हैं। यहाँ थेम्स में यहाँ पे जाते हैं दोस्तों, ये थेम्स रहा और यहाँ से इसको चेंज करते हैं, ये से चेंज करके देखते हैं कौन सा अच्छा लग रहा है। ये दोस्तों कुछ अच्छा लग रहा है, इसको ले लेते हैं, लेकिन साइज़ मुझे कुछ छोटा करने पड़ेंगे यहाँ से, तो साइज़ हम यहाँ से छोटा कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये रहा। कलर भी मुझे चेंज करने पड़ेंगे दोस्तों वर्ड का, तो हम इसको थोड़ा सा बोल्ड करके कलर को रेड कर लेते हैं ऐसा। अब थर्ड वाले स्लाइड को सेलेक्ट कर देंगे, फिर से डिज़ाइन पे जाते हैं और इसका डिज़ाइन को अप्लाई टू सेलेक्टेड स्लाइड यहाँ से चेंज कर देते हैं, कुछ ऐसा दिखेगा। फिर नेक्स्ट वाले को सेलेक्ट करके और इसका भी चेंज कर देते हैं दोस्तों, और यहाँ थेम्स पे गए हम और इसका स्लाइड डिज़ाइन सपोज हम ये वाला रख लेते हैं, राइट क्लिक और अप्लाई टू सेलेक्टेड स्लाइड। तो ये डिज़ाइन दोस्तों आपका ऑलरेडी चारों पे चार किस्म का अप्लाई हो चुका है। अब इसमें क्या करना है आपको कि ये बैकग्राउंड ट्रांजिशन देना है, तो ट्रांजिशंस पे क्लिक करेंगे यहाँ से दोस्तों, यहाँ से इतने सारे ट्रांजिशंस आपको दिख करके आ जाएंगे। अब इसमें कौन सा अच्छा लग रहा है वो ट्रांजिशन आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मान लिया जब मैंने ये ट्रांजिशन दिया तो दोस्तों कुछ इस तरह से करेंगे। इसका जो ड्यूरेशन है वो टू सेकेंड है, आप इसको बढ़ाना चाहते हैं तो ड्यूरेशन आप बढ़ा सकते हैं, जैसे तीन सेकेंड मैंने कर दिया। और भी इसमें डिज़ाइन है दोस्तों, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल्स ये वाला एक लेते हैं तो कुछ इस तरह से होंगे। तो इसमें सारे डिज़ाइन पे दोस्तों आपको ये करके देखना है कि कौन सा डिज़ाइन आपको अच्छा लग रहा है। तो मैंने ये डिज़ाइन सपोज ले लिया फॉर एग्जांपल के लिए ये डिज़ाइन, ठीक है।
अगले को सेलेक्ट किया दोस्तों और इसमें एक डिज़ाइन मैं चेंज कर दिया और ये वाला ले लिया। ड्यूरेशन दोस्तों यहाँ से आपको बढ़ाना होता है, जितना देर का आप रख सकते हैं उतना देर आप रख सकते हैं। तीसरे नंबर को सेलेक्ट किया दोस्तों और इसमें एक डिज़ाइन मैं चूज कर ले रहा हूँ, ये वाला। ड्यूरेशन फिर से इसका भी मैं तीन सेकंड कर दे रहा हूँ, तो ये भी ड्यूरेशन सपोज तीन सेकंड। चौथा डिज़ाइन ले रहा हूँ दोस्तों और इसमें ये कर दे रहा हूँ, ठीक है, इस तरह से। इसका भी ड्यूरेशन अस्सी सेकेंड है, पॉइंट अस्सी, तो हम तीन सेकेंड कर देते हैं। अब ये दोस्तों चारों पे आपका डिज़ाइन अप्लाई हो चुका है। अब ऑन माउस क्लिक करके ये चारों ऑटोमेटिक चले, इसके लिए ऑन माउस क्लिक करके आफ्टर पे क्लिक करना होगा। सेकंड स्लाइड में भी ऑन माउस क्लिक करके आफ्टर पे, थर्ड स्लाइड में भी ऑन माउस क्लिक करके आफ्टर पे, और फोर्थ स्लाइड को भी ऑन माउस क्लिक करके आफ्टर पे, क्योंकि ये जीरो जीरो सेकंड बाद ऑटोमेटिक चलेगा। अगर दोस्तों आप ऑन माउस पे छोड़ देते हैं तो आपको कीबोर्ड से कोई ना की प्रेस करना होता है, तब जा करके दूसरा स्लाइड आपका आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। तो ये ऑटोमेटिक चलेगा दोस्तों, अब इसमें कहीं से रुकने की कोई झंझट नहीं है। अब चले जाते हैं एनिमेशन पे। एनिमेशन में जाने के बाद में आपको वर्ड को सेलेक्ट करना था। अभी एनिमेशन कोई काम भी नहीं कर रहा है बिकॉज वर्ड सेलेक्टेड नहीं है, तो हम वर्ड को सेलेक्ट किए। वर्ड सेलेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिक एनिमेशन काम करने लगेगा। अब इसमें कौन सा एनिमेशन लगा है दोस्तों, तो ये एनिमेशन हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक बाउंस बैक वगैरह का इसमें देख लेते हैं, जैसे फ्लाइन कर लेते हैं, ये इस तरह का। ड्यूरेशन थोड़ा डिले कर देते हैं इसका इतना। अब ये अगर नहीं दिख रहा है तो एनिमेशन पेन क्लिक करके और इसको यहाँ से प्ले करके आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह से करेगा, ठीक है। सेकंड टाइप सेलेक्ट करते हैं, वर्ड को सेलेक्ट करते हैं और इसमें फ्लॉटिंग कर लेते हैं। इसमें कुछ इस तरह से करेगा। ड्यूरेशन थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं इसका, दो सेकंड कर दिया, दो से भी ज़्यादा तीन सेकंड कर दिया। प्ले करके देख सकते हैं आप ड्यूरेशन अगर आपको देखना चाहते हैं तो। तो इस तरह से ड्यूरेशन आपको ये ऐसे करेगा। तीसरा सेलेक्ट करते हैं दोस्तों, वर्ड सेलेक्ट किया, फिर यहाँ से हम लोग एनिमेशन पे गए और इसके लिए दोस्तों एनिमेशन ये शेप का ले लेते हैं, ये देखते हैं कैसे करता है, ये वाला है। तो इसको भी थोड़ा सा हम इसका ड्यूरेशन को बढ़ा देते हैं, प्ले करके देखते हैं। ये दोस्तों कुछ इस तरह से करेगा कोर्सेज, ठीक है। फिर अगला कोर्सेज अब इसमें तो और ड्यूरेशन हम लोग को यहाँ से एनिमेशन अलग लेने होंगे दोस्तों, क्योंकि इसका एनिमेशन एनिमेशन फ्लाई आउट करके देखते हैं दोस्तों, एक एक करके डाउन हो रहा है, जो अच्छा नहीं लग रहा है। इसमें फ्लाई इन वाला रहता तो ज़्यादा अच्छा होता है। फेड इन करते हैं, ये फ्लॉट इन करते हैं दोस्तों, एक एक करके आएगा, ये बेटर लग रहा है। तो ये फ्लॉट इन रहेगा, इसका ड्यूरेशन हम थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं और इसमें हम तीन सेकेंड से भी ज़्यादा कर देते हैं ताकि ये आराम से शो करेगा। इसको प्ले करके देखना है वन टाइम्स, तो आप प्ले करके ऐसे देख सकते हैं, चार चार सेकंड पे ये जो है कि दोस्तों आपको एक एक आते जाएंगे। चलिए तो यहाँ भी ये तैयार हो चुका है दोस्तों। अब फर्स्ट वाले को सेलेक्ट करेंगे और स्लाइड शो का काम आता है अब, ताकि ये चारों ड्यूरेशन जो है कि ऑटोमेटिक चले। इसके लिए setup slide, loop continue, okay. Second select करेंगे, setup slide, loop continue, okay. Third select करेंगे, सेटअप स्लाइड, लूप कंटिन्यू यहाँ से करेंगे और ओके करेंगे। फोर्थ सेलेक्ट करेंगे, सेटअप स्लाइड, लूप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और ओके। तो ये सब ऑटोमेटिक लूप कंटिन्यू है। अब दोस्तों इसको फुल स्क्रीन में मुझे चलाना है, ये स्लाइड मेरा बन करके ऑलरेडी तैयार हो चुका है, तो इसे मुझे फुल स्क्रीन में चलाना है। तो इसके लिए कीबोर्ड का जो है एफ फाइव प्रेस करते हैं दोस्तों, ये ऑटोमेटिक मेरा फुल स्क्रीन में चलेगा।
ये दोस्तों देख रहे हैं आप कितना सुंदर सा डिज़ाइन जो है आपने तैयार कर दिया। ये बहुत ही सुंदर दिख रहा है जो आपने आ, ये जो है कि इस तरह से powerpoint animation आप आसानी से बना सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर दिखेगा दोस्तों। आप किसी भी तरह का जो है कि एनिमेशन इसमें आसानी से बना सकते हैं। ये कोर्सेज है दोस्तों जिसमें आपको कोर्सेज दिखा रहे हैं कौन कौन से कोर्सेज है। ये चार सेकंड पे आएगा, जैसे डी सी ए है आपका, एक ये डी सी ए है। देखिए दोस्तों कितना सुंदर सा ये डिज़ाइन आपको करके दिखा रहा है। एक आपका सी सी ए है, एक सी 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 है, ट्रिपल सी। अगला कोर्सेज है दोस्तों P D G C A के नाम से। नेक्स्ट आपका टैली है और फिर आपका डी एफ ए है, डिप्लोमा इन फाइनेंशियल अकाउंटिंग, जिसमें टैली, ई आर पी ये सब कुछ आ जाता है, प्राइम वगैरह, और एक आपका डी टी पी दोस्तों। तो इस तरह से आपका स्लाइड जो है फिर ये ऑटोमेटिक शुरू से हो चुका है। आप अगर इसको बैक करना चाहते हैं तो कीबोर्ड का एस्केप बटन आप प्रेस कीजिएगा तो ये आप बैक में चले जाएंगे। अगर दोस्तों इस स्लाइड को आप सेव करना चाहते हैं तो फाइल में चले जाएंगे, यहाँ से सेव बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से जहाँ पे भी जैसे डेस्कटॉप सेव करना है तो डेस्कटॉप लिए एक नाम दे देते हैं, जैसे वेलकम टू यू या फिर कुछ भी दे दिए नाम, ए बी नाम दे देते हैं। जैसे मैंने मान लिया जाए जेड वाई एक नाम दे दिया मैं और यहाँ से आ, सेव कर दिया दोस्तों। तो ये प्रेजेंटेशन आपको जेड वाई के नाम से सेव हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सेव हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह का वीडियो हम आपके लिए हमेशा लेकर के कंप्यूटर से रिलेटेड आते रहते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इस तरह का वीडियो आपको अपडेट हमेशा मिलता रहेगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।